Welcome back to my channel Multitechp555। आज हम इस Led Acid Battery को lithium battery में कन्वर्ट करके आपको दिखाएंगे। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए इसका वेट 2.37 है। फिर इसको हम lithium battery में कन्वर्ट कर देंगे। इसके बाद भी आपको इसका वेट दिखा देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस बैटरी को हम यहाँ से हेक्सा ब्लेड से काट लेंगे। यहाँ से इसको बहुत अच्छे से काटेंगे, सीधा करना चाहिए क्योंकि इसी का ढक्कन हम यूज़ करेंगे। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम काट लिए हैं। अब इसका हम कचरा साफ करेंगे। ये देखिए, इसको प्लास से पकड़कर खींच लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इतना सारा कचरा निकला है। इसको हम साइड करेंगे और ये जो बॉक्स निकला है इसको हम काट लेंगे। अंदर जो खाने बने हैं इसको हम कट कर देंगे। ऐसे इसको काट के पूरा साफ कर लेंगे। कटर से काट देते हैं इसको। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम साफ करके इस बॉक्स को हम चमका दिए। ये देखिए, बैटरी बनाने के लिए हम लैपटॉप की पुरानी बैटरीज ले आए हैं। ये हमें एक हंड्रेड रुपीज़ की पड़ी है। इसमें छः सेल होते हैं एक बैटरी में, लगभग चार से पाँच सेल आराम से अच्छे निकल आते हैं क्योंकि ये ओरिजिनल लैपटॉप की बैटरीज होती हैं और बैकअप भी अच्छा होता है। नई बैटरी से भी ज़्यादा ये अच्छा वर्क करते हैं। चलिए अब इनको हम खोल लेते हैं। ये देखिए, देखिए इसमें ये छः सेल निकले हुए हैं। अब ऐसे ही सभी बैटरियों से हम ये पैक निकाल लेंगे। ऐसे ही हम दूसरी बैटरी खोल लेंगे। ये देखिए, इसमें इस टाइप की बैटरी निकली है। अब सभी बैटरियां हम निकाल लेंगे। इसके बाद वन बाय वन चेक करेंगे कौन सी सही है कौन सी खराब। ये देखिए फ्रेंड्स, इतना कबाड़ा निकला है तो बीएमएस का तो हमें कोई ज़रूरत है नहीं, कभी ज़रूरत पड़ेगी तो यूज़ कर लेंगे। फ़िलहाल इनको हम यूज़ नहीं करेंगे। पहले इस बॉक्स को लेते हैं, देखते हैं इसमें कितने सेल बैठेंगे।
इसके बाद इसको हम चेक करेंगे कौन सा सही है कौन नहीं सही है। एक लाइन में देखिए फ्रेंड्स, एक लाइन में कितने बैठ रहे हैं, दो, दो चार, दो छः, दो आठ, आठ सेल आ रहे हैं। इसकी तीन लाइनें बनेंगी तो ट्वेंटी फोर सेल चाहिए हमको। देख लेते हैं बैठाल करके। ये देखिए इसमें ट्वेंटी फोर सेल एडजस्ट हो जाएंगे। देखिए एक लाइन में आठ सेल लग रहे हैं जो पैरेलल में हैं, तो तीन लाइनें बनेंगी पैरेलल की, इनको हम सीरीज में जोड़ देंगे तो टोटल चौबीस सेल लगेंगे, जिससे सोलह हज़ार एम एच बारह वोल्ट की बैटरी बनकर तैयार हो जाएगी।
ये देखिए दो दो के पे काटे नहीं तो जोड़ने में आसान रहेगा। अगर इनकी वोल्टेज सही निकलती है तो हम इनको काटेंगे नहीं, इन्हीं को आगे हम पैरेलल में जोड़ते चले जाएंगे। चलिए देखते हैं वोल्टेज। चलिए वोल्टेज चेक करते हैं। ये देखिए 2.24, जिसमें 2.24 और 2.59 आएगा उसके सेल हम अलग करे, कर लेंगे, फिर एक एक करके चेक करेंगे। इसको अलग कर लेते हैं, इसमें देखते हैं कितनी है, 3.97। ये देखिए ये बैटरी बिल्कुल फिट है, इसको अलग नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अगर इसमें की एक बैटरी डेड होती तो दूसरी भी डेड हो जाती और उसका वोल्टेज कम हो जाता। इसका मतलब ये पेयर सही है, इसको हम अलग नहीं करेंगे। ऐसे ही हम सारे सेल चेक कर लेंगे जितने हैं। ये जो है बैटरी डेड है, देखो कोई रीडिंग नहीं बता रही है, फुल्ली डेड है। और पिछले वीडियो में हम 12 वोल्ट की बैटरी बनाए थे, उसके कनेक्शन हम बताए थे, आप उसमें जा कर के डिटेल में देख सकते हैं पैरेलल और सीरीज कनेक्शन कैसे किए जाते हैं और बीएमएस में कैसे कनेक्ट करते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इन सेलों को हम पैरेलल में जोड़ लेंगे, पैरेलल में कनेक्ट कर लेंगे, पॉजिटिव पॉजिटिव एक तरफ, निगेटिव निगेटिव एक तरफ। और इसको जोड़ने के लिए एक टेक्निक लगाएंगे, नहीं तो ये रुकेंगे नहीं। ऐसी दो लकड़ियाँ ले लेंगे इस टाइप की, और यहाँ पे ये रबड़ बैंड लगा लेंगे यहाँ पे, दोनों तरफ इधर भी लगा लेंगे और इधर भी लगा लेंगे। आप सेल इसमें हम फंसा देंगे तो मेरे सेल बराबर रुके रहेंगे। ये देखिए ऐसे, ये दो दो का सेट है, इसको हम अलग नहीं किए क्योंकि ये सेल सही थे। पॉजिटिव पॉजिटिव एक तरफ, निगेटिव निगेटिव एक तरफ, ऐसे इसे पैर फंसा लेंगे तो ये रुके रहेंगे, ऐसे रुक जाएंगे। और इन, इनको कनेक्ट करने के लिए हम ऐसे कॉपर वायर लेंगे, जिसमें तीन वायर वाला कॉपर वायर जो आता है, कहीं पुराना पड़ा हो या नया भी आप ले सकते हैं तो ले सकते हैं। इसमें केवल दो तार, दो दो का हम बनाएंगे, तीन तार की कोई ज़रूरत नहीं, आप तीन भी लगा सकते हैं, लेकिन हम जो है तीन नहीं दो का लगाएंगे। यहाँ पे ऐसे कनेक्ट करते हुए चले जाएंगे सब में। सबको एक सीध में रखना है। देखिए यहाँ पे ये शोल्डर हो गया, इसको यहाँ से कट कर देंगे। ये देखिए सभी सेल हम कनेक्ट कर लिए हैं। ये देखिए ये सभी सेल कनेक्ट हो गए हैं। अब हम इस साइड भी कनेक्ट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों तरफ कनेक्ट कर लिए हैं। ऐसे हम तीन सेट बनाए हुए हैं। देखिए अब तीन सेट तैयार हो गए हैं। अब इसका निगेटिव इसके पॉजिटिव में जुड़ जाएगा, बीच वाले के पॉजिटिव में। फिर इसको पलट लेंगे, इसका निगेटिव इसके पॉजिटिव में जुड़ जाएगा, तो ये सीरीज बन जाएगी। तो इससे हमारे वोल्टेज बढ़ जाएंगे। चलिए इनको हम फटाफट कनेक्ट कर लेते हैं। अब इसका निगेटिव इसके पॉजिटिव में कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन हम इसको एक जगह नहीं कनेक्ट करेंगे, बराबर सेलों पे लोड पड़े इसलिए हम कम से कम चार जगह कनेक्ट करेंगे। एक यहाँ पे कर देंगे, ये यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, चार जगह ऐसे कनेक्ट कर देंगे तो सभी बैटरियों पे लोड बराबर पड़ेगा। देखिए ये यहाँ से ऐसे कनेक्ट कर देंगे, एक वायर लेंगे यहाँ से यहाँ कनेक्ट कर देंगे, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, तो ये दो सेलों की सीरीज बन जाएगी। ऐसे ही हम तीसरी भी आपको दिखाते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, इसमें एक जगह लगाने से भी काम चल जाता, लेकिन जो भी काम करें अच्छे से करें, कोई जो है रिस्की काम नहीं करना चाहिए। इससे क्या है, सभी बैटरियों पर लोड बराबर पड़ेगा और अगर एक वायर इसमें निकल भी गया, छूट भी गया, तभी बराबर वर्क करता रहेगा। एक, दो, तीन, चार, चार जगह हमने कनेक्ट किया। चलिए इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। और सही तरीका कनेक्ट करने का यही है कि जो है एक जगह ना कनेक्ट करके इसको हम चार जगह कम से कम कनेक्ट करेंगे। काम हमारा एक जगह से ही चल जाएगा, बट कोई रिस्क न रहे, बराबर लोड पड़े, इसलिए कम से कम इसको चार जगह हम कनेक्ट करेंगे। सही तरीका यही है कनेक्ट करने का। बहुत सारे लोग एक जगह कनेक्ट करके दिखा देते हैं, उसमें रिस्क भी रहता। इन केस कोई सोल्डर यहाँ से डिसकनेक्ट हो जाएगा तो पूरी सीरीज बंद हो जाएगी। अगर कम से कम तीन चार जगह है तो हमारी सीरीज चलती रहेगी, इसलिए हम चार जगह कनेक्ट करते हैं। हम आपको जो भी सिखाएंगे बहुत अच्छा तरीका सिखाएंगे बनाने का, भले उसमें टाइम ज़्यादा लगे। सभी कनेक्शन हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब हम इसकी वोल्टेज आपको चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए, ये है पॉजिटिव, यहाँ पर 7.29 दिखा रहा है और इसको ऐसे पलट लेंगे, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। ये देखिए 9.84, बैटरी चार्ज नहीं इसलिए इतना दिखा रहा है, नहीं तो 12.5 के करीब होता है। ये हमारे पास बीएमएस है, ये थ्री एस ट्वेंटी एम्पियर का है। जितने एम्पियर की हमारी बैटरी बनेगी उससे ज़्यादा एम्पियर का बीएमएस हमें यूज़ करना पड़ेगा। तो ये 16 एम्पियर की बैटरी बन रही है, इसलिए 20 एम्पियर का या 25 एम्पियर का बीएमएस इसमें लगाया जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम चार्जिंग के लिए ये फीमेल डीसी सॉकेट लगाएंगे। इसी बैटरी का ढक्कन है ये, तो इसमें इसको हम यहाँ पे होल करेंगे, यहाँ पे। चलिए इस सॉकेट को लगाने के लिए हम यहाँ पे होल कर लेते हैं। इसमें आप होल सोल्डरिंग आयरन से भी कर सकते हैं, और अगर आप ये ड्रिल लेना चाहें तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम होल कर लिए, ये डीसी सॉकेट यहाँ पे लगा देंगे। इस तरफ एक और होल करेंगे, ये एलईडी लगाने के लिए। ये पावर शो करेगी कि पावर आ रही कि नहीं, इसलिए यहाँ पर एक एलईडी लगा देंगे। यहाँ पर भी एक होल कर लेते हैं। आई थिंक कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया, चलिए इसके लिए कुछ जुगाड़ करते हैं। ये होल बड़ा हो गया है तो इसके लिए जुगाड़ करना पड़ेगा। ये ख़राब पेन है, इससे पीछे का कैप निकाल लेंगे और देखते हैं इसमें एलईडी बैठ जाएगी। वाह, बहुत अच्छी बैठ गई इसमें। और इसको हम ऐसे इसमें फिट कर देंगे। ये देखिए, कभी-कभी कबाड़ भी काम कर जाता है। ये देखिए कितना अच्छा फिट हो गया यहाँ पे। ये देखने में भी अच्छी लगेगी। कोई बात नहीं, छेद बड़ा हो गया था तो और भी अच्छा बन गया इसका हिसाब किताब। चलिए अब आगे कनेक्शन आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पॉजिटिव निगेटिव लिखा है, ये आउटपुट के हैं। और इस तरफ देखिए जीरो वोल्ट लिखा है, यहाँ बैटरी का निगेटिव लगेगा। और यहाँ 4.2 वोल्ट बैटरी का पहला सिरा लगेगा, यहाँ 8.4 वोल्ट यहाँ बीच वाला सिरा लगेगा और यहाँ पे 12.6 ये पॉजिटिव पे लग जाएगा। इस तरीके से इसके कनेक्शन किए जाएंगे। और इसका जो है सर्किट डायग्राम हम दे देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका सर्किट डायग्राम है, ऐसे ही कनेक्शन किए जाएंगे। ये हमारा बीएमएस हो गया, जीरो वोल्ट बैटरी के निगेटिव पे कनेक्ट हो जाएगा। फिर 4.2 वोल्ट जो है ये यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा और 8.4 वोल्ट बैटरी के दूसरे बैटरी में कनेक्ट हो जाएगा और 12.6 पॉजिटिव की तरफ कनेक्ट हो जाएगा। आप इस सर्किट डायग्राम से देख सकते हैं, एज इट इज़ ऐसे ही कनेक्शन किए जाएंगे, कोई कनेक्शन जटिल नहीं है। आप इससे देख करके समझ सकते हैं, सीख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हम वन एम एम का तार यूज़ करेंगे। हमारे पास एक ही कलर का वायर है, इसलिए हम ग्रीन वायर लगाएंगे। एक टुकड़ा हमारे पास वाइट है, इसको हम पॉजिटिव में लगा देंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स,
सारे कनेक्शन हम कंप्लीट कर लिए हैं। अब इस बैटरी को इस बॉक्स में रख देते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से इसमें फिट हो गए। इसके सारे कनेक्शन हम कंप्लीट कर लिए हैं। यहाँ बीएमएस भी लगा दिए हैं अकॉर्डिंग टू सर्किट डायग्राम। जैसे सर्किट डायग्राम बना हुआ था वैसे ही ये कनेक्शन हम कर लिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक डायोड भी लगाए हैं जहाँ से हम इनपुट देंगे। यहाँ से 12 वोल्ट इनपुट देंगे। यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल का पर हम एक डायोड लगा दिए हैं 6 एम्पियर का। किसी भी नंबर का आप डायोड ले सकते हैं। देखिए सिल्वर पट्टी बाहर की तरफ है, ये देखिए आप देख सकते हैं। ये आकर के बैटरी के आउटपुट टर्मिनल, जहां हम आउटपुट लेंगे उस टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। यहीं से एक वायर ले करके हम जो बीएमएस का पॉजिटिव है वहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और निगेटिव डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे इसमें। ये देखिए दूसरा वायर ये नेगेटिव का है, जहाँ से इनपुट आएगा ये नेगेटिव आया, यहाँ भी आउटपुट के टर्मिनल लग गया। यहीं से दूसरा वायर लेकर के हम बीएमएस के नेगेटिव पे कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हम एक एलईडी यूज़ किए हैं Indicator के लिए कि पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल से एक टेन के का रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देंगे एलईडी की पॉजिटिव टर्मिनल पर। ये वन वाट का रेजिस्टेंस होगा, नेगेटिव डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे। चलिए अब इसको हम पैक कर देते हैं। ये देखिए ये जो है कार्डबोर्ड है, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे जिससे हमारे कनेक्शन एक दूसरे से टच ना करे बीएमएस से। इसको यहाँ ऐसे पैक कर देंगे और इसको ऐसे ढक्कन इसमें बंद कर देंगे। ये देखिए ऐसे बंद कर देंगे और स्टैंड ग्लू से इसको चिपका देंगे, इसे चिपका देंगे, चारों तरफ लगा देंगे इस पर और इसको अच्छे से चिपका देंगे यहाँ पे। ये देखिए ज़्यादा नहीं लगाना है क्योंकि कभी खोलना पड़े तो इजीली खुल जाए। ये अच्छे से चिपक चुकी है। अब हम इसकी वोल्टेज भी आपको चेक करवा के दिखा देते हैं। ये देखिए 11.58, अभी ये चार्ज नहीं, इसको चार्ज करेंगे तो इसकी वोल्टेज बढ़ जाएगी। चार्ज करके भी हम आपको दिखाते हैं।
ये देखिए 12 वोल्ट एडाप्टर का पिन है ये, इसको जो है कनेक्ट किया और ऑन करते हैं। ये देखिए Indicator जल गया, बैटरी चार्ज होने लगी। ये बहुत अच्छा पैक बनकर तैयार हुआ है। इस बैटरी से आप इस टाइप की एलईडी स्ट्रिप जला सकते हैं जो कि 12 से 15 घंटे जल जाएगी। इस बैटरी का बैकअप बहुत अच्छा रहेगा और मल्टीपर्पज़ है। आप जो है स्प्रे मशीन में भी इसको यूज़ कर सकते हैं।
देखिए हम आपको ये 775 मोटर चला के दिखाते हैं। देखिए कितनी स्पीड से घूम रहा है।
देखिए फ्रेंड्स, ये lithium battery में कन्वर्ट हो चुकी है। अब हम इसका वेट करके दिखाते हैं। देखिए वेट इसका 1.26 किलोग्राम है और पहले इसका वेट 2.37 किलोग्राम था। एक किलोग्राम कम हो गया और इसका पावर जस्ट डबल हो गया। पहले 7.4 एच की ये बैटरी थी, अब इसका जो है एच 16 एच हो गया है, जस्ट डबल से भी ज़्यादा। और लागत आई सिर्फ 500 रुपीज़। अगर आप lithium battery 16 एच की लेंगे तो लगभग 5000 की पड़ेगी, लेकिन ये बहुत सस्ते में बनकर तैयार हो गई। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान। Bye bye.